नमस्कार दोस्तों, आपका GKT20 में पुनः बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Utter Pradesh पुलिस से जुड़े सामान्य ज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तरों के बारे में जानेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक एक, Utter Pradesh पुलिस का मुख्यालय कहाँ स्थित है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी प्रयागराज में। प्रश्न क्रमांक दो, निम्नलिखित में से Utter Pradesh का राज्य पक्षी कौन सा है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी सारस। प्रश्न क्रमांक तीन, उत्तराखंड किस वर्ष अस्तित्व में आया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए वर्ष 2000 में। प्रश्न क्रमांक चार, Utter Pradesh में आयोजित कंपिल मेला किस समुदाय से जुड़ा हुआ है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए जैन समुदाय से। प्रश्न क्रमांक पाँच, विश्व पर्यावरण दिवस किस दिन मनाया जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी पाँच जून को। प्रश्न क्रमांक छह, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त राज्य अमेरिका का एक राज्य नहीं है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी अटलांटा। प्रश्न क्रमांक सात, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक अधातु है जो कक्षीय तापमान पर द्रव अवस्था में रहता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी ब्रोमीन। प्रश्न क्रमांक आठ, मदन मोहन मालवीय प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए गोरखपुर में। प्रश्न क्रमांक नौ, Utter Pradesh पुलिस के चिन्ह में कौन से जानवर का चित्र है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए मछली। प्रश्न क्रमांक दस, Utter Pradesh पुलिस के आधिकारिक ध्वज में दो रंग होते हैं, लाल और दूसरा कौन सा है? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी नीला। प्रश्न क्रमांक ग्यारह, बैंगनी रंग के प्रकाश की तरंगदैर्ध्य लगभग कितनी होती है?
और इस प्रश्न का सही जवाब है सी 380 से 420 एनएम। प्रश्न क्रमांक 12, वर्ष 1937 से 1950 तक Utter Pradesh को किस नाम से जाना जाता था? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी संयुक्त प्रांत। प्रश्न क्रमांक 13, हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखी गई आखिरी कविता कौन सी है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी अग्निपथ। प्रश्न क्रमांक 14, स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन का सिपाही विद्रोह किस शहर में हुआ था? और इसका सही जवाब है डी मेरठ में। प्रश्न क्रमांक 15, भारत के पहले हिंदी भाषा के अखबार का नाम बताइए जिसे पहली बार 30 मई 1826 को प्रकाशित किया गया था। और इस प्रश्न का सही जवाब है बी उदंत मार्तंड। प्रश्न क्रमांक 16, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा स्टेच्यू ऑफ यूनिटी किस नदी पर स्थित एक द्वीप पर है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए नर्मदा नदी पर। प्रश्न क्रमांक 17, वह कौन सा अंतिम वर्ष था जब भारत में रेल बजट और केंद्रीय बजट अलग-अलग प्रस्तुत किया गया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए 2016। प्रश्न क्रमांक 18, निम्नलिखित में से कौन सा यूपी पुलिस विभाग की चयन प्रक्रिया के चरणों में से एक नहीं है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी भाषा परीक्षण। प्रश्न क्रमांक 19, भारत में बहादुरी का सर्वोच्च पुरस्कार निम्नलिखित में से कौन सा है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी परमवीर चक्र। प्रश्न क्रमांक 20, किस भारतीय राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र में वन स्थित है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी मध्य प्रदेश। प्रश्न क्रमांक 21, शिवाजी के छोटे बेटे का क्या नाम था जो तीसरे छत्रपति थे? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए राजाराम। प्रश्न क्रमांक 22, पुष्प के किस भाग में पराग का उत्पादन होता है?
और इस प्रश्न का सही जवाब है सी परागकोश। प्रश्न क्रमांक तेईस, जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है option B sir Frank Whittle. प्रश्न क्रमांक चौबीस, संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरस किस देश के प्रधानमंत्री थे? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी पुर्तगाल। प्रश्न क्रमांक पच्चीस, मानव शरीर का कौन सा अंग इंसुलिन पैदा करता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी अग्नाशय। प्रश्न क्रमांक छब्बीस, निम्नलिखित में से कौन सा सामाजिक मीडिया नेटवर्क एक सार्वजनिक रूप से सूचीबद्ध कंपनी नहीं है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी क्वोरा। प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, कौन सी रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा तय करती है? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी रेड क्लिफ रेखा। प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, निम्न में से किस लवण में क्रिस्टलन जल के दस अणु नहीं होंगे? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी एप्सम सॉल्ट। प्रश्न क्रमांक उनतीस, Utter Pradesh के किस शहर में भगवान शिव के सम्मान में कैलाश मेला आयोजित किया जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए आगरा। प्रश्न क्रमांक तीस, Utter Pradesh में सबसे लंबी नहर कौन सी है? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी शारदा नहर। प्रश्न क्रमांक इकतीस, वर्ष 1930 में सीवी रमन ने निम्न में से किसके लिए नोबेल पुरस्कार जीता था? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी भौतिक शास्त्र। प्रश्न क्रमांक बत्तीस, तमिलनाडु और श्रीलंका के मन्नार जिले के बीच मौजूद जल संधि को क्या कहा जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी पाक जलडमरू मध्य। प्रश्न क्रमांक तैंतीस, निम्नलिखित में से कौन सा संयुक्त अरब अमीरात का एक अमीरात नहीं है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए मस्कट। प्रश्न क्रमांक चौंतीस, भारत की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी?
और इस प्रश्न का सही जवाब है बी मीरा कुमार। प्रश्न क्रमांक 35, निम्नलिखित में से कौन सा शहर बहरीन की राजधानी है? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी मनामा। प्रश्न क्रमांक 36, फरवरी 1948 में भारतीय संविधान के प्रारंभिक मसौदे को किसने तैयार किया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी बेनेगल नरसिंह राव। प्रश्न क्रमांक 37, लावणी किस भारतीय राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी महाराष्ट्र। प्रश्न क्रमांक 38, भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस द्वीप में पर्यटन को अवैध बना दिया है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी सेंटिनल द्वीप। प्रश्न क्रमांक उनचालीस, स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी बलदेव सिंह। प्रश्न क्रमांक 40, एक पौराणिक कथा के अनुसार किस देवता ने दशाश्वमेध घाट पर किए जाने वाले दशाश्वमेध यज्ञ के दौरान 10 घोड़ों की बलि दी थी? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी भगवान ब्रह्मा। प्रश्न क्रमांक 41, निम्न में से फिनलैंड की शासकीय मुद्रा कौन सी है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी यूरो। प्रश्न क्रमांक 42, 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा के दो सौ चौरासी सदस्यों ने हस्तलिखित संविधान पर हस्ताक्षर किए, जिसमें कितनी महिलाएं शामिल थीं? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी 15। प्रश्न क्रमांक 43, हवा महल 1799 ईस्वी में किस महाराजा द्वारा बनवाया गया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी सवाई प्रताप सिंह। प्रश्न क्रमांक 44, निम्नलिखित में से किस तत्व की परमाणु त्रिज्या सबसे छोटी होती है? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी क्लोरीन। प्रश्न क्रमांक 45, निम्नलिखित में से नृत्य का कौन सा प्रकार असम से संबंधित है? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी बिहू। प्रश्न क्रमांक 46, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सी I S F के 28वें महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
और इस प्रश्न का सही जवाब है बी सुबोध कुमार जायसवाल को। प्रश्न क्रमांक सैंतालीस, मिश्र धातु गुलाब सोने में सोने के अलावा अन्य कौन सा धातु शामिल है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी तांबा। प्रश्न क्रमांक अड़तालीस, माघ मेला किस दिन शुरू होता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ए मकर संक्रांति को। प्रश्न क्रमांक उनपचास, कवि संत कबीर का जन्म और पालन पोषण किस शहर में हुआ था? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी वाराणसी में। प्रश्न क्रमांक पचास, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा शहर कर्क रेखा से सबसे दूर है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी अगरतला। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका पुनः बहुत बहुत धन्यवाद। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साथ ही इसी प्रकार के अन्य और वीडियो के लिए हमारे चैनल GKT20 को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।